अगे हम आपको इसकार फैंगर बनाना बताते हैं उसके लिए हमें चंद चीजों की जरूरत है पुरानी जो आपके घर में चूनिया बिकार हो जाती है इस्टील की या प्लास्टिक की वह हम ले सकते हैं और नहीं तो फिर आम जो बोतल आती है कोल्ड रिंग वगरा कि उसके रिंग काट सकते हैं उसके अलावा यह हमारे पास डोरी है डोरी में हम उन की कोई और डोरियां भी बाजार से जो बनी भी मिलती है वो भी ले सकते हैं मूटी डोरी यह तो हमने एक बन्यान पुरानी थी उसको काटके जैसे यह है इसमें से हमने इस तरह से इसको काटके बा अगर आप चिपकाना चाहें तो गिलू की ज़रूरत होगी नई तो हम सुझ धागे से भी काम कर सकते हैं बस अब हम यह स्टार्ट करते हैं यह हैंगर हैं हम यहां से इस टोरी को अपनी इसको हो ज़रा मजबूत हो बस वह हैंगर वह आप ले लीजे उसके वाज यह जो हमने प्लास्टिक है जो भी है उसको हम इस तरह से इसमें पूरी में हम इसको राउन की शकल में इस तरह से देते जाएंगे जैसे यह पूरा कवर हो जाएगा थोला कस्क के लेना है बस और कोई मसला नहीं है इस तरह से अभी हम पूरा फेल लेते हैं इस पर हैंगर पर फिर आपको दिखाते हैं देखें बस अब हम एंट करना है इसको यहां पर लाके अब इसको चाहें तो आप गिलू से वो करने और चाहें तो सुवी धागे से मैं यहां पर सुवी धागे का इस्तेमाल कर रही हूँ और सुवी धागे से इसको पक्का कर देंगे कि यह हमारी डोरी जो है यह खुले ने बस अब हमने इसको पक्का कर लिया अब हमारे यह हैंगर तयार हो गया अब अब हैंसके सरकिल जो है जो इसमें लगाने हैं हमें स्कार्फ के लिए उसको तयार करते हैं वो दिखाते हैं आपको जाँ हमने इस पर इस तरह से कोई भी चूड़ी है या किसी भी किसम का आपके पास सर्किल है, वो आप ले लेंगे, और इसको जैसे हमने अभी हेंगर को कवर किया, इसी तरह से इसको हम कवर कर लेंगे, इसी तरह लपिटते हूंभे, पिर बात मिलाके हम उसको सुई से या अपनी गिलू से ज्वाइन को आप सीधे, यह देखि इनको आपस में यू रखक्ते और जो हमारी यहां ऐसा सी डोरी आधिसे ज्डो जॉइंट कर देंगे इसको अभी आपको बतागए ते इस तरह करके…… इसके लिए हमने फैंसी सी डोरी लिए और इसको हम यह हैं से जोइंट कर लिए पर दूसरे को फिर यहां से जॉइन कर लेंगे अभी हम आपको इस तरह से करके दो थी इसको इस तैप गुमा लिए आपके यह मजबूत हो जाए और उसके बाद हम आप गिरहा लगा लें या इसको गिलू लगा लें जैसा आपकी समझ में आए सूज़ दागे से टाका लगा लें जैसा आप बैस्ट समझें बस यह यह शकल इसकी यह अब हम इसको तीछे अब हम सारे इस तरह से यह गिया लगा लगाते हैं यह देखें इनको आपस में जॉइंट करने के लिए भी यह तरीखे कार हम अपनाएंगे अब यह इस तरह से हम सारे इसको इस डोरी से फिक्स कर लेते हैं फिर आपको फाइनल चलिए देखें यह हमारा हेंगर इसकार्फ के लिए बिल्कुल रेडी है अब इसमें अराम से आप इसकार्फ टांग सकते हैं और मजीद बढ़ाना चाहें तो आप नीचे सर के रह बढ सकती है चार ड्रो बन सकती है यह हमने आपको एक डिजाइन बता दिया अभी नीचे आप जितना बढ़ाना चाहें बढ़ा ले इस तरह के इसकार्फ हमारे जुद्ध में टक सकते हैं आप इसी तरह हम नीचे वाले सर्किल में टांगेंगे अगे यह देखें यह हमारे नीचे वाले सर्किल में इसको इस तरह से लेके आप 20 कलो अब देखें यह हमारा ना इसकार्फ हैंगर तैर अब इन्शाललह नए वीडियो के साथ नए आइडियास के साथ इन्शाललह फिर मुलाखात होगी अलाप एस बार आप कर दो